नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे Global Nutrition Report के बारे में जो रिसेंटली रिलीज हुआ था। इसमें काफ़ी शॉकिंग रिविलेशंस है। सबसे इंपॉर्टेंट रिविलेशन ये है, India has hardly made any progress on anaemia. Anaemia मतलब क्या होता है? जब हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल्स की कमी होती है, डिफिशिएंसी होती है, इस कंडीशन को आप Anaemia बोलते हो। वैसे रेड ब्लड सेल्स का मेजर फंक्शन क्या है? हमारे बॉडी टिश्यूज़ के लिए ऑक्सीजन पहुंचाना, ठीक है। बेसिकली जब हमारे शरीर में आयरन की इंटेक कम होता है तब Anaemia होता है। आप देखिए इस रिपोर्ट में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, 53% of women aged between 15 to 49 years affected by anaemia. देखिए 15 टू 49 मतलब वीमेन का रिप्रोडक्टिव एज होता है, तो इस एज ग्रुप में over half of the women are affected by anaemia. तो आज इस वीडियो में हम Global Nutrition Report के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों, India 161 कंट्रीज के साथ है जिन्होंने प्रोग्रेस नहीं दिखाया with regards to reducing anaemia. तो Anaemia को हम ठीक से कंट्रोल नहीं कर पाया। आप देखिए वैसे इस रिपोर्ट में India ने कुछ टारगेट्स को अचीव किया है, जैसे कि maternal, infant and young child nutrition. देखिए इन तीनों का न्यूट्रिशनल टारगेट्स को India अचीव नहीं किया है, फिर भी सही कोर्स में जा रहा है। मतलब इसी तरह चलते रहेंगे तो ये टारगेट्स हम अचीव कर पाएंगे। मैटरनल मतलब मदर्स का होता है, इन्फेंट मतलब बच्चों का, यंग चाइल्ड मतलब छोटे बच्चों का। तो इन तीनों के न्यूट्रिशनल टारगेट्स को हम अचीव करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों Global Nutrition Report के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। ये कंसीव किया गया था 2013 में, जब पहला nutrition for growth initiative summit हुआ था। सबसे पहला रिपोर्ट 2014 में पब्लिश हुआ था। तो Global Nutrition Report इवैल्यूएट क्या करता है, एक एक कंट्री में न्यूट्रिशन कॉन्टेक्स्ट में क्या किया जा रहा है, पॉपुलेशन का प्रेजेंट न्यूट्रिशन कंडीशन क्या है, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी कितनी हद तक है, यह सब हमें बताता है Global Nutrition Report. अब दोस्तों इस रिपोर्ट के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम डिस्कस करते हैं। अगर आप 2016 से 2020 तक कंपेयर करोगे तो percentage of Indian women who are anaemic increase हुआ है। 2016 में 52.6% था, 2020 तक वो 53% हो गया। स्लाइट इंक्रीज हुआ है परसेंटेज में, पर मेरा कहने का मतलब है बिल्कुल इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है। अगर आप चाइल्ड स्टंटिंग की बात किया जाए, चाइल्ड स्टंटिंग मतलब क्या होता है, जब एज के हिसाब से बच्चों में हाइट नहीं होता है उसमें, या फिर चाइल्ड स्टंटिंग को रोकने में India सही दिशा में जा रहा है, परसेंटेज धीरे धीरे कम हो जा रहा है, पर अभी भी 34.7% of children under 5 years of age are still affected by it. मतलब 5 साल के नीचे के बच्चों में 34.7% अभी भी चाइल्ड स्टंटिंग फेस कर रहा है।
This is higher than the average for the Asia region at 21.8%। देखिए पूरा एशिया रीजन में वो 21.8% है और India में 34.7% है, ये ठीक नहीं है। अगर आप चाइल्डहुड वेस्टिंग की बात किया जाए, वेस्टिंग मतलब क्या होता है, जब एज के हिसाब से बच्चों में वेट नहीं होता है, तो इसमें India is also among 23 countries that have made no progress, कोई प्रोग्रेस नहीं दिखाया है। Over 17% of Indian children under 5 years of age are affected. ठीक है, पूरे Indian children under 5 years में 17% चाइल्ड वेस्टिंग फेस कर रहा है। This figure is much higher than the average for Asia. देखिए Asian average close to 9% है एंड इंडियन एवरेज 17% है। And India is off course in meeting many global nutrition targets. देखिए कई सारे Global Nutrition टारगेट्स हैं, इसमें मैक्सिमम में India ऑफ कोर्स है, मतलब सही दिशा में नहीं जा रहा है। तो कौन-कौन से न्यूट्रिशनल टारगेट्स में हम पीछे हैं? सबसे पहले सोडियम इंटेक। देखिए सोडियम हमारे शरीर में बहुत कम अमाउंट में चाहिए होता है, पर हमारे इंडियन पॉपुलेशन में सोडियम इंटेक बहुत ज़्यादा है क्योंकि हम सोल्ट ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। सोल्ट का मेजर कंपोनेंट है सोडियम। सोल्ट का केमिकल फॉर्मूला क्या है? सोडियम क्लोराइड है। तो हमारी सोडियम इंटेक नॉर्मल लेवल से ज़्यादा है। दूसरा, हमारे पॉपुलेशन में ब्लड प्रेशर रेज्ड है, जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है 80 टू 120, इससे ज़्यादा है मैक्सिमम पॉपुलेशन में, both in men and women. And obesity conditions, जो मोटापन है वो भी both in men and women ज़्यादा दिखता है। एंड डायबिटीज़ कंडीशन भी both in men and women ज़्यादा दिखता है इंडियन पॉपुलेशन में। एक हेल्दी पॉपुलेशन में ये सब कंडीशंस कंट्रोल्ड होनी चाहिए, वेरास India में ऐसा नहीं है। अगर आप ओबिसिटी की बात किया जाए, 6.2% of adult women, 3.5% of adult men are living with obesity in the country. देखिए हमारा एज एंड हाइट के हिसाब से एक वेट कैटेगरी होता है। अगर आप उस वेट कैटेगरी से ऊपर है तो आप ओबीस हो, अगर आप उस वेट कैटेगरी से नीचे है तो आप अंडर वेट हो। ये दोनों नहीं होना चाहिए। एज एंड हाइट के हिसाब से आपका वेट जो है वही कैटेगरी में आने चाहिए। मेरा कहने का मतलब है आपका बॉडी मास इंडेक्स नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है। And India is also among 105 countries that are on course to meet the target for childhood overweight. इसमें India अच्छा परफॉर्म कर रहा है। हमारे देश में चाइल्डहुड ओवरवेट मतलब बच्चों में जो ओवरवेट कंडीशन होता है वो थोड़ा बहुत कंट्रोल्ड है, मतलब हम सही दिशा में जा रहा है। And exclusive breast feeding target में भी हम सही टारगेट्स अचीव किए हैं। हमारे देश में ब्रेस्ट फीडिंग भी थोड़ा बहुत सही चल रहा है, इतना अच्छा भी नहीं बोल सकता क्योंकि about 58% of infants in the age group 0 to 5 months are exclusively breastfed in the country. आपको पता है ना, बच्चों को 6 महीने होने तक ब्रेस्ट मिल्क के अलावा कुछ देना नहीं चाहिए, पर हमारे देश में देखिए 0 टू 5 मंथ्स के एज ग्रुप में 58% ऑफ इन्फेंट्स को एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फेड किया जा रहा है। ये मैक्सिमम कंट्री से थोड़ा अच्छा परसेंटेज है।
तो दोस्तों that's it. Global nutrition report के बारे में जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था वो मैंने आपको बता दिया, जितने आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट था। अब हम Global Nutrition टारगेट्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा बनाया गया है। देखिए World Health Assembly, World Health Assembly मतलब डब्ल्यू एच ओ का डिसीजन मेकिंग बॉडी है। इन्होंने छह न्यूट्रिशन टारगेट्स आइडेंटिफाई किया है which are to be met by 2025। तो 2025 तक छह न्यूट्रिशन टारगेट्स हमें अचीव करना है, ये डब्ल्यू एच ओ की तरफ से है। सबसे पहले देखिए reduce stunting by 40% in children under 5। Stunting मतलब क्या होता है मैंने आपको पहले बता दिया, जब हाइट एज के हिसाब से हाइट नहीं होता है बच्चों में, ठीक है, तो ये 40% तक करना है। फिर Anaemia का prevalence by 50% among women in the age group of 19 to 49 years, ठीक है, Anaemia का जो प्रिवेलेंस है वो 50% तक करना है, हमारे देश में 50 से ज़्यादा है, तो इसे भी हमें रिड्यूस करना होगा। एंड लो बर्थ वेट जो है इसमें भी 30% रिडक्शन करना है। And no increase in childhood overweight, इसमें तो India सही दिशा में जा रहा है, मतलब चाइल्डहुड में जो ओवरवेट कंडीशन होता है इसमें इतना इंक्रीज हमारे देश में नहीं है। And rate of exclusive breast feeding in the first 6 months up to at least 50%, इसमें भी India 58% अचीव किया है। And reduce and maintain childhood wasting to less than 5%, तो चाइल्डहुड वेस्टिंग मतलब एज के हिसाब से वेट, ये भी हमें रिड्यूस करना है 5% तक। तो India में जितने टारगेट्स इसमें किस किस में थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, एक तो हमारी चाइल्डहुड ओवरवेट अच्छे लेवल्स पर है, एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग हमारा सही है, एंड हमारी जो चाइल्ड स्टंटिंग है उसमें भी हम थोड़ा बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। फिर भी आप अगर ग्लोबल एवरेज देखोगे उसमें से हम काफ़ी पीछे हैं, फिर भी सही दिशा में जा रहा है हमारी चाइल्ड स्टंटिंग रेट जो है, ये मैंने आपको पहले बता दिया। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा जितनी चीज़ें मैंने आपको बताया। आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बता दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.